कल यानी कि बाईस दिसंबर को Yuzuvendra chahal और Dhanashree वर्मा शादी के बंधन में बंध गए और दोनों ने शादी कर ली। लेकिन जैसा कि हमारे देश में लोगों को अपनी सलाह देने की आदत है, अपनी सलाह बीच में घुसाने की आदत है हर बात के, वैसे ही चहल और Dhanashree वर्मा की शादी पर वो लोग कमेंट करने से नहीं चूके और लोगों ने चहल से पूछ डाला कि क्या आप हिंदू तो हो ही ना, क्योंकि आपने बाईस दिसंबर को शादी की है। दरअसल में इन लोगों का तर्क था कि हिंदू कैलेंडर में जो पंचांग है, जो लगन है, वो बारह दिसंबर को ही ख़त्म हो गया और बारह दिसंबर के बाद कोई शादी नहीं है और इसके बाद अब सीधा मार्च में नया कैलेंडर बनेगा और मार्च में ही शादी होंगी। लेकिन ये लोग जो लगन की बात कर रहे थे, ये लोग भूल गए कि लगन से हट के कुछ दिन ऐसे होते हैं जब बिना मुहूर्त के भी शादी हो जाती है हिंदू कैलेंडर के हिसाब से, जिसमें एक फुलेरा दूज होता है और इसके अलावा तीन चार दिन और होते हैं। और कई बार कुछ लोग होते हैं जिनकी पंडित जी कुंडली मिलाकर देखते हैं और कह देते हैं कि इनकी बिना मुहूर्त के शादी हो सकती है। और अगर Yuzuvendra chahal ने बिना मुहूर्त के शादी करी है तो इन लोगों को क्या दिक्कत है? ये जो अपने घर में बैठे हैं, अगर उनको इतना ही दिक्कत है चहल से, तो जब उनकी शादी होगी वो अपनी शादी मुहूर्त से करे, लगन से करे, अपनी शादी जब मर्जी हो तब करे, लगन में करे या बिना लगन के करे। लेकिन अगर चहल ने अपनी शादी की है बाईस दिसंबर में तो इन लोगों को क्या दिक्कत है, ये बात समझ के परे है। दरअसल में सब जानते हैं चहल इंडियन टीम के परमानेंट मेंबर हैं और बारह दिसंबर तक वो ऑस्ट्रेलिया में थे, इंडिया में थे ही नहीं। और जब वो इंडिया आए हैं और उनके पास लिमिटेड वक्त है, क्योंकि इसके बाद वापस वापस से वो क्वारंटाइन हो जाएंगे इंडियन क्रिकेट टीम के साथ इंग्लैंड के टूर पे, जब इंग्लैंड इंडिया आएगी और इंग्लैंड के साथ सीरीज़ खेलने के लिए, और शायद जब नए लगन का कैलेंडर बने उस वक्त वो I P L खेल रहे हों, तो जाहिर सी बात है चहल के पास वक्त नहीं था और काफ़ी लंबे वक्त की उनकी इंगेजमेंट हो चुकी थी, तो उनको तो शादी करनी ही थी। लेकिन वो लोग जिनका इस बात से कोई लेना देना नहीं, जिनका इस बात से कोई मतलब नहीं, जिनको चहल पूछते भी नहीं अपनी पर्सनल लाइफ का डिसीजन लेने से पहले, जिनको चहल जानते तक नहीं, वो चहल को सलाह दे रहे हैं कि वो हिंदू नहीं है क्योंकि उन्होंने लगन के हिसाब से शादी नहीं की। वो चहल ने ये फ़ैसला लिया, Dhanashree वर्मा के घर वालों ने ये फ़ैसला लिया और सबके घर वालों ने मिलकर ये फ़ैसला लिया है और जाहिर सी बात है उन्होंने शादी की है क्योंकि उनके पंडित जी ने ये डेट सुझाई होगी। लेकिन लोग हैं कि अपनी नाक बीच में घुसाने से बाज नहीं आते। तो चलिए दोस्तों, मैं राहुल चौधरी फ़िलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। आगे भी इसी तरह की देश दुनिया बॉलीवुड और खेल की तमाम खबरों के लिए बने रहिए मेरे साथ। जय माता दी।